एक भगोना दूद को भी थोडा सा जामन जमा देता है उसी तरह साश्तर करता है कि यहा दही शिव को इसलिए समर्दित करा जाता हहे कि अगर भाई-भाई में विवात हो रहा हो देवरानी जिठानी आपस में जगड रही हो अगर कहीं साश पहू में कलेश हो रहा हो किसी का किसी का घर खंडित हो रहा हो कई परीवार आपस में तोट कर जा रहा हो कोई भाई भाई आपस में ढही है तो शिवका अभी शिट दः से करने से परीवार पा पाफ के जूड़ जाता है इसलिए पंचामरत में तही कि मूलता कैसा दो